इस पूरी रिपोर्ट के जरियाब समझे कि आखिर असम में पानी के वज़े से कितना हाहकार मज़ा हुआ है इंसान तो इंसान दूब गए भगवान पानी के सामने हार गए पालन हार जब भर भरा कर गिरा स्कूप बारिश और बार से सिर्फ आम इंसान के जिंदगी में परेशानी हो ऐसा नहीं है शहरों में पानी है, सडकों पर सैलाब है, रफतार थम गई है और बारिश के इस कहर से भाग विधाता भगवान भी नहीं बचपाए इस बारिश ने भगवान को भी हिला कर रख दिया, गुवाहाटी में बारिश का ऐसा ही रोद्र रूप देखने को मिला ब्रंभपुत्र नदी का जलिस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है ब्रंभपुत्र खत्रे के निशान के उपर बह रही है यहां कालीपुर इलाके में पानी का जलिस्तर इतना बढ़ा कि पानी भगवान विश्नु के पहरों तक आ गया और देखते ही देखते नाज शया पर लेटे हुए भगवान विश्णू और उनके पाउं दबाती माता लक्षमी की मूर्ती पानी के बहाव के साथ बहती चली गई ये तस्वीरे देखकर आप सोचेंगे जैसे पानी के नीचे कोई मशीन लगाकर मूर्ती को ले जा रहा है लेकिन ऐसा नहीं है बलकि पानी का बहाव इतना तेज है कि श्रश्टी के पालनहार भी पानी के सामने हार गई मानों लग रहा है कि भगवान विश्णू की मूर्ती खीर सागर में तैर रही है असम्ट्य मोरी गाउं जिले के लोरी घाट सरकल में ब्रंबपुत्र का आसर देखने को मिल रहा है यहां तुलसी बोरी लोर प्रात्मे के स्कूल में पानी भर गया है और स्कूल भर भरा कर गिर गया यहां के साड़े तीन सो से ज्यादा छात्र स्कूल गिर जाने की वज़े से मायूस है वहें इलाके के कई स्कूल गिरने की कगार पर खड़े है बारिश और बार ने जिन्दगी को मशक्कत के जोले में ला रखा है कुद्रत का कहर ऐसा ना इसकूल बच पा रहा है और ना खुद पालन हाई और रिपूर्ट भारत समचार आगे बढ़ते हैं असम के बाद अब उत्तर प्रदेश के हम बात करते हैं सबसे पहले गोरगपुर की गोरगपुर में भी बारिश के बाद हालाद बस से बत्तर हो गए हैं गोरा नदी की धारा को मोड़ने के लिए ब्रह्मो पुत्र ब्लॉक में बनाए गए बंधे में कतान से बाव